Hello everyone, good morning. देखिए, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें मैं कुछ इंपॉर्टेंट टारगेट्स आपको कराने वाला हूँ जो भारत सरकार या केंद्र सरकार के द्वारा समय समय पर लिए जाते रहे हैं या आगे आगे के लिए लिए गए हैं, तो इनको आपको ध्यान रखना है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। RO आर ओ दो हज़ार तेईस के PRELIMS में या UPPCS 2024 के PRELIMS में, किसी में भी कोई भी क्वेश्चन इसमें से आ सकता है, तो आपको एग्जैक्ट ये याद रखना है, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है आपको। देखिए, सबसे पहला है कि भारत के द्वारा नेट जीरो का लक्ष्य कब तक लिए रखा गया, तो ये 2070 के लिए है। भारत के द्वारा नेट जीरो का लक्ष्य 2070। इसके बाद में बात आती है मुंबई शहर की, तो मुंबई शहर में शून्य कार्बन उत्सर्जन यानी कि मुंबई सिटी में जीरो कार्बन एमिशन का जो लक्ष्य है वो रखा गया 2050 तक के लिए। भारत को ऊर्जा स्वतंत्र यानी कि आत्मनिर्भर यानी कि एनर्जी इंडिपेंडेंट बनाने का लक्ष्य रखा गया है 2047 तक, यानी कि 2047। इसके बाद में हाइड्रोफ्लोरोकार्बन के उपयोग को यानी कि उसके यूज को 80% तक कम करने का लक्ष्य रखा गया है 2047 तक, यानी कि 2047 तक। इसके बाद में पोत निर्माण में यानी कि जो शिप बिल्डिंग है उसमें आत्मनिर्भरता यानी कि सेल्फ रिलायंस हासिल करने के लिए लक्ष्य रखा गया है 2047 का। इसके बाद में बात आती है भारतीय रेलवे की यानी कि इंडियन रेलवेज की, इसको नेट जीरो कार्बन एमिशन या ग्रीन रेलवे बनाने का लक्ष्य रखा गया है 2030 तक, यानी कि 6 साल बाद बेसिकली। एच आई वी एड्स की अगर बात की जाए तो एच आई वी एड्स को खत्म करने का लक्ष्य रखा गया है 2030 तक। इसके बाद में बात आती है कि कुल वाहन में 30% तक इलेक्ट्रिक वाहन करने का लक्ष्य रखा गया है 2030 तक, यानी कि जो टोटल व्हीकल्स हैं उसमें 30% इलेक्ट्रिक वाले हों। इसके बाद में बात आती है कि भारत में पूरी तरह से मलेरिया का उन्मूलन यानी कि इरेडिकेशन ऑफ मलेरिया भारत में पूरी तरह से, तो ये है 2030 तक का। इसके बाद में है कि कुल कार्बन उत्सर्जन में यानी कि जो नेट कार्बन एमिशन है उसमें 1 अरब टन की कमी, यानी कि टोटल कार्बन एमिशन में 1 अरब टन की कमी 2030 तक। बहुत इंपॉर्टेंट है ये 10 टारगेट, इनको एज इट इज याद कर लीजिएगा। पहली बार अगर ये यूट्यूब पर मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, चाहें तो आप डेफिनेटली अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं, और टेलीग्राम पर ज्वाइन करना ना भूलिएगा। Anuj Chaturvedi UPPSC आप सर्च करोगे टेलीग्राम पर, आराम से आपको सामने ही मिल जाएगा। बहुत सारे लोग इसमें जुड़े हुए हैं। डेली रिवाइज करो, रिवीजन में किसी तरीके की कोई भी केयरलेसनेस बर्दाश्त ही नहीं है किसी को भी, ना आपको होनी चाहिए ना ही मुझे। लगातार रिवाइज करो अच्छे से, जो बाकी जो भी डाउट्स या प्रॉब्लम्स हुआ करें कमेंट्स में शेयर कर दिया करो। Thank you so much.